Hello friends, welcome to my channel home is cooking. तो चलिए दोस्तों, आज हम chocolate के एक अनोखी यूनिक सी रेसिपी को बनाते हैं। ये खाने में जितना टेस्टी लगता है, बनाने में उतना ही इजी होता है। इसमें ज़्यादा कोई सामान की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसका प्रिपरेशन भी हम स्टार्ट कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए अब हम लेंगे पैन। पैन में लेंगे 200 सौ एम एल कंडेंस मिल्क। अगर आप बाज़ार से कंडेंस मिल्क लाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप घर में आराम से कंडेंस मिल्क बना सकते हो दूध से। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे चेक कर लेना। लो फ्लेम पे ही हम इसे पकाएँगे पहले। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क chocolate और डार्क chocolate को। मैं यहाँ पर 50 ग्राम मिल्क chocolate और 50 ग्राम डार्क chocolate ले रही हूँ और इसे हम इस तरह से कट करके इसमें डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। लो फ्लेम पे ही हम इसे मिक्स करेंगे, नहीं तो नीचे चिपकने के भी चांसेस रहता है। अब हम इसे लो फ्लेम पे ही इस तरह से चलाते हुए मिक्स करना होगा। अब हम इसमें डाल देंगे वन टेबलस्पून कोको पाउडर। इससे थोड़ा सा और ज़्यादा चॉकलेटी फ्लेवर आएगा हमें। हम इसमें शुगर बिल्कुल और ऐड नहीं करेंगे क्योंकि कंडेंस मिल्क में ऑलरेडी शुगर होता है और chocolate में भी शुगर होता है। अगर हम ज़्यादा चीनी ऐड करेंगे तो बहुत ज़्यादा मीठी बन जाएगा, जो कि खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। अब हम इसे बहुत ही हल्के हाथों से ही चारों तरफ से स्क्रैप करते हुए इसे मिलाते रहेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो ना, please like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। इस तरह से अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। chocolate किसे नहीं पसंद, सभी का पसंद होता है chocolate. तो इसे आज हम बहुत आसान तरीके से बहुत यम्मी डिलीशियस सा chocolate घर में बनाने वाले हैं। आप इसे बनाकर अपने फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब आप देख सकते हो ये थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा आना शुरू हो चुका है। हमें इसे और थोड़ी देर पकाना होगा जिससे कि ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए। हमें थोड़ी सी गाढ़ी कंसिस्टेंसी चाहिए होता, तो इसलिए हम इसे अच्छे से मिला देंगे। अब आप देख सकते हो हमारा chocolate ऑलरेडी रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स। मैं यहाँ पर छोटे-छोटे करके ड्राई फ्रूट्स को कट कर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जब भी हम बाइट लेना हमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स का फीलिंग्स भी आए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो आप इसमें डालिए, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हो। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। मैं यहाँ पर इस तरह से एक टीन ले रही हूँ। अगर आपके पास टिफ़िन हो ना, बच्चों के टिफ़िन होता है वही वाला टिफ़िन हो ना, तो आप इसे भी इसमें डाल सकते हो। थोड़ा सा बटर पेपर इसमें डाल देना, नहीं तो आप इसमें ऑयल ग्रीस करके भी डाल सकते हो। इसे क्या होता है ना, निकालने में आसानी होती है। अब हम इसे अच्छे से बटर पेपर के ऊपर स्प्रेड कर लेते हैं। इसे बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही फ्रिज में स्टोर करना होगा। अब हम इसमें सारे chocolate को हमें डाल चुके हैं, इसे हम अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं।
आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलना। अब हम इसे रूम टेम्परेचर में आने के लिए वेट करेंगे। उसके बाद हम इसे फ्रिज में रख लेंगे दो से तीन घंटे के लिए। दो से तीन घंटे के बाद आप देख सकते हो हमारा chocolate बहुत अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। हम इसे पलट देते हैं और नाइफ लेकर इसे हम कट कर लेंगे। आपको जिस तरह की शेप पसंद हो आप उसी तरह की शेप में कट करना। हम इसे इस तरह से पीसेस में कट कर देते हैं। ये बाहर की तरफ हार्ड और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, जो खाने में बहुत ज़्यादा यमी लगता है। ये थोड़ा सा और तो अच्छा दिखाने के लिए मैं यहाँ पर इसमें ऊपर थोड़ा सा वाइट chocolate को मेल्ट करके इसमें डाल दूँगी, जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और खाने में तो टेस्ट लगेगा ही। अब आपका chocolate बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे एंजॉय करिए। हाँ, मुझे बताना बिल्कुल मत भूलना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा और आपके बच्चों को इसका टेस्ट कैसा लगा। ज़रूर ट्राई करना इस chocolate को आप अपने घर में। अब आप देख सकते हो आपका chocolate बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये कितना अपिटाइटिंग दिख रहा है। खाना जितना अच्छा दिखेगा उतना खाने में मन भी करेगा। अगर आपको वाइट chocolate ज़्यादा पसंद है आप इसके ऊपर और भी थोड़ा सा गार्निशिंग कर सकते हो। मुझे तो पसंद है डार्क chocolate और वाइट chocolate का कॉम्बिनेशन, इसीलिए मैं थोड़ा सा और गार्निशिंग कर रही हूँ इसे। अब आपका chocolate बिल्कुल रेडी है। मैं आपको एक कट करके भी दिखाती हूँ। अब आप देख सकते हैं ऊपर से हार्ड और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है, जो कि माउथ मेल्टिंग है बिल्कुल। और थोड़ा थोड़ा ड्राई फ्रूट्स जब भी हमारे मुंह में आएगा ना, खाने में मज़ा ही आ जाएगा। अब आप इसे एंजॉय करिए। Thanks for watching my channel.